तो देखो भाई लोग टोईटा ने फाइनली हाइक्रोस को इंडियन मकेट में रिवील कर दिया है जो कि इनुवा क्रिस्टा का अपग्डेड़ेड वर्जिन है लेकिन बहुत सरे लोग कन्फिजड है कि इनुवा क्रिस्टा को खरीदे या फिर हाइक्रोस की साथ जाए इसक पाच पॉइंट के बार में डीटेल में बात करूंगा जो कि आपको कंसिडर करने चाहिए इनुवा हाइक्रोस को खरीदने के लिए और इनुवा क्रिस्टा और टोएटा फॉर्चनर यनि वह कौन से पाच पॉइंट है जो कि इनुवा है क्रिस्टा इसके अलावा दीजल इसके अलावा टोएटा फॉर्चुनर का इसके लावा फॉर्चनर को पर्चेस कता है लेकिन अपको हैक्रोस के अंदर क्रिक्रोस का स्लाइट बढ़िया बात है अगर आपको थूड़ी सी कम देखने को मिल जाएगे अगर आप इसके पावर ओपुट को Fortuner के पावर ओपुट के साथ कमपेर करोगे लेकिन High Cross का जो Strong Hybrid मॉडल है वो लगभग 183 PS की पावर ओपुट और 188 Nm का टॉर्क प्रोड्यूस कर लेता है तो अबर आपको Innova Crystal के मुगाबले थूड़ी सी जादा पावर ओपुट मिलने वाली है Mild Hybrid इसके अलाबा Strong Hybrid एंजिन के साथ लेकिन Fortuner के मुगाबले आपको High Cross के अंदर Power Output कम मिलने वाली है टॉर्क भी आपको कम मिलेगा लेकिन जो चीज आपको ज़्यादा मिलेगी वो है माइलेज टोयेटा ने क्लेम किया है High Cross का Strong Hybrid मॉडल लगवागी 21.1 km पर लिटर का माइलेज देगा Strong Hybrid सिस्टेम के साथ इनी 21 के ऊपर आपको माइलेज मिलेगा एक 7 सीटर और 8 सीटर कार के अंदर तो और क्या चाहिए आपको जिन्दगी में और इसका जो Mild Hybrid इंजिन रहेगा उसका माइलेज अभी दख सामने निकल कर नहीं आया है जैसे ही ये चीज़े सामने निकल कर आती है और जैसे ही इसके प्राइसे रिवील किया जाएंगे मैं आपको ज़रूर अपडेट कर दूँगा उसके लिए आपको चैनल को सबस्क्राइब करके बल नोटिफिकेशन को अन रखना है तो यहाँ बर इंजिन स्पसिफिकेशन के मामले में हाइक्रोस थोड़ी सी आगे निकल जाती है एस केंपेर टू क्रिस्टा लेकिन टोयटा फॉर्चुरर के अंदर आपको पावर उटपुट और टॉर्क सबसे ज़दा मिलेगा लेकिन माईलेज आपको हाइक्रोस के अंदर मिलने वाला है और इसके अंदर आपको 7 सिटर और 8 सिटर कॉन्फिगरेशन को ओप्शन मिल जाएगा और इसके बावजूद भी आपको 21 के ऊपर माईलेज मिलेगा स्ट्रॉंग हैबरेट सिस्टेम के साथ लेकिन जो सेकेंड नंबर का पॉइंट आता है जो कि आप कंसिडर कर सकते हैं इनोवा हाइक्रोस को खरीदने के लिए वो है इसका एक्स्टरी लुक और बड़े डायमेंशन्स इनोवा क्रिस्टा की मुखाबले हाइक्रोस को थोड़ा सा बड़ा रखा गया है इसकी लेंध विट को इंक्रीस किया है और आपको 100 mm wheelbase थोड़ा सा ज़ादा देखने को मिल जाएगा अगर आप इसके wheelbase को इनोवा क्रिस्टा के wheelbase के साथ compare करोगे तो यह पर आपको इंटेर में अच्छाखा सा space मिलेगा और definitely comfort आपको अच्छाखा सा मिलने वाला है तो इसके dimensions को आप definitely consider कर सकते हैं अगर आप इसके dimensions को Fortuner के dimension के साथ compare करोगे तो Fortuner ़ोड़ी सी बड़ी आपको देखने को मिल जाएगी Fortuner की length और height आपको थूड़ी सी जाधा देखने को मिल जाएगी लेकिन हाइक्रोस की विड़ अपको थुड़ी सी ज्यादा देखने को मिल जाएगी लेकिन अगर मैं एक्स्टरेल लुक की बात करो तो इनुवा क्रिस्ट आपको MPV कार के तरह दिखने वाली है तो इस गार का लुक काफी जदा से इस विकार से इंस्पाइड है और यहां पर आपको एस विकार का फील डफिनेटली आने वाला है इसका फ्रंट का फीशा भी काफी जदा अट्रैक्टिव रखा गया है और इसके अंदर आपको सिगनेचर ग्रिल का सेटप मिल जाएगा विद हनिकों डिजाइन पाटन इसके अलावा जो लाइटिंग सेटप यह कम्रीली नया रखा गया है निव एलेडी हेडलेट का सेटप इसके अंदर आफर किया है और एलेडी डियारल और इंडिकेटर की प्लेस्मेंट नीचे करी गई है और इसके फ्रंट के बंपर्स आपको थोड़ी से स्पोर्ट यह देखने को मिल जाएंगे 18 इंचेस अलोई विल का डिजाइन आपको मिल जाएगा अलोई विल का डिजाइन भी काफी नया रखा है और इसका साइट का प्रोफेल आपर स्क्रीन के उपर देख सकते है यह कार साइट से भी दिखने में काफे जदा बढ़िया लग रही है वही रियर के फीशा में आपको न्यूव LED टेलेट का सेटप मिलेगा इसके अलावा इसका रियर का फीशा आपको completely SUV कार का फील देने माला है और इनवा क्रिस्टा का जो रियर का फीशा है वो थोड़ा सा बॉक्सी टाइप लगता है बहुत से लोगों को अच्छा लगता होगा बहुत से लोगों को अच्छा नहीं लगता होगा लेकिन आपको high cross का rear का फीशा कैसा लगा comment section में जरूर बता देना तो आप external look को definitely consider कर सकते हैं अगर आपको high cross को purchase करना है no doubt इसका extra look काफी जदा बहतरीन रखा है Toyota ने अब यहाँ पर third point के बार में बात कर लेते हैं जो की काफी जदा important है वो है इसका interior देखो Toyota ने काफी नया interior रखा है यहाँ पर आपको काफी नया design elements देखने को मिल जाएंगे interior में और सबसे important जिस आपको comfort महीं next level देखने को मिल जाएगा Toyota ने इसकार को seven sitter और eight sitter configuration के साथ उता रहा है आपको seven sitter configuration के साथ दो captain seats मिल जाएंगे और यह दोनों ही captain seats electrically adjustable हो जाती है और बहुत सरे features को offer किया है यहाँ पर Toyota company ने यहाँ पर आपको comfort की साब से कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली इसके अलावा आपको dashboard completely नाया देखने को मिल जाएगा 10 inch का बढ़ा touchscreen enforcement system offer किया है जो की support करता है Android और Apple CarPlay को इसके अलावा आपको लेदर की finishing मिलेगी dashboard के उपर seats के उपर Apple Street और armrest के उपर इसके अलावा two way zone automatic climate control को option आपको मिलेगा high cross के अंदर और इसका अगलग temperature setting का option आपको मिलेगा high cross के अंदर तो यह भी काफी बढ़िया बात है और सबसे important जिस आपको high cross के अंदर बड़ा सा panoramic sunroof को option मिल जाएगा अभी फिलाल के लिए आपको इन्वा क्रेस्टा और Toyota Fortuner के अंदर sunroof को option नहीं मिलेगा लेकिन Toyota ने high cross के अंदर काफी बड़ा panoramic sunroof को option दिया हुआ है तो definitely इसकी वज़े से आप इस कार को consider कर सकते हैं इसके अलावा ambient mood lighting का option आपको मिलेगा 360 degree camera को option दिया हुआ है जो की Fortuner के अंदर और इन्वा क्रिस्टा के अंदर नहीं दिया जाता इसके अलावा गाने सुननी के लिए आपको JBL के 9 speakers मिल जाएंगे और अधेर सारे premium features Toyota ने high cross के अंदर offer करें और इन features को देखने के बाद आप definitely high cross के साथ जा सकते हैं मेरे हिसाब से यह काफी बड़िया features offer करें Toyota लेकिन प्रीवियसली जो इन्वा क्रिस्टा थी इसके लावा फॉचुनर थी उनके अंदर उतनी advanced level की features नहीं आते अ अब यहाँ पर आपको advanced level के और चेचे features high cross के interior में देखने को मिल जाएंगे तो यह भी काफी बड़िया बात है अब यहाँ पर fourth point के बारे में बात के लेते हैं जो की काफे ज़िदा important है वो है safety features इसके इलावा ADAS technology आज के डेट में इंडिया में बहुत सरी सी कार हैं जिनके dynamic radar cruise control यह feature आपको मिलेगा और same feature xv7w के अंदर दिया जाता है इसके अलावा blind spot monitoring system का option आपको मिलेगा auto high beam और धेल सरे features आपको इस car के अंदर देखने को मिलने वाले हैं तो यहाँ पर आपको safety की साब से कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली और Toyota ने इस car के अंदर साथ airbags को option भ देने वाला है अगर आपका budget 20 लाग रुपए के ऊपर है अगर आपका budget 30 लाग रुपए के ऊपर है तो definitely आप इस car को consider कर सकते हैं क्योंकि हमारा जो 5 नंबर का point है वह है pricing आप सभी लोगों को पता है इनुवा क्रिस्टा की pricing कितनी है इसके अलावा फॉर्टनर का जो प्राइस बताई जा रही है वो लगबग 20 या फिर 25 लाग रुपए से शुरू हो सकती है यह expected price बताई जा रही है लेकिन मेरे इसकार की कीमत तुड़ी से ज़्यादा ही रहेगी क्योंकि Toyota को काफिस ज़्यादा टैक्स पे करना पड़ता है इंडियन गवर्मेंट को उसी व लगता है इमया हेक्रोस की कीमत कितनी होनी चाहिए कॉमें जरूर बतादी न टुएटा की Fortuner इनो क्रिस्टा या फिर हाइक्रोस इन दिनो में से आपको कौनसे का राच्छे लगी कौमें सक्षे न में जरूर बता दीना और हाँ यह वीडियो अपने सभी दोस्तर के साथ और परिवर मौल के साथ जरूर शेयर कीजिएगा जिनको आने वले समय में इनुवा क्रेस्टा या फिर फॉर्चुनर या फिर हाई क्रोस को पर्चेस करना है ताकि उनके सभी डाउट क्लियर हो जाए वीडियो अच्छा लगाओ तो जरू इस वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बल नोडिफिकेशन का जरूर कर लेना